रजत पकड़ेगा पूरे परिवार के सामने अपने कान और मांगेगा Savi से माफ़ी।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएँ ताज़ा खबरों के लिए।
Ghum Hain Kisikey Pyaar Meiin के आने वाला एपिसोड और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप देखेंगे रजत को इस बात का एहसास हो गया है कि Savi कभी गलत थी ही नहीं और वो जाता है Savi के घर, वहाँ उससे माफ़ी माँगता है। यहाँ जब Savi को चलने के लिए कहता है तो ईशा और घर वाले यानी ईशा मैम और घर वाले सब नाराज़ होते हैं। रजत यहाँ कान पकड़ता है, सॉरी बोलता है Savi को और कहता है मुझे पता है तुमने कुछ भी नहीं किया है। यहाँ रजत जिस तरह से माफ़ी माँगता है Savi को अच्छा नहीं लगता। Savi भी यहाँ पर कान पकड़ के माफ़ी मांगती है कि मैं नहीं जाना चाहती, मुझे माफ़ करो। लेकिन रजत जिस तरह से यहाँ Savi से गुजारिश कर रहा है, उससे कह रहा है कि वो घर चले, फाइनली Savi मान जाती है और Savi को कहता है कि उसे यहाँ जिगर का सच सबके सामने लाना है, जिगर को सब जिगर का सच सबके सामने लाना है और जिगर को उसकी बहन की ज़िंदगी से निकालना है। आप देखेंगे Savi जब वो घर आएगी तो तारा भी यहाँ हाथ जोड़कर Savi से माफ़ी मांगेगी। अब जिगर पहुँच चुका है जेल, अब इसके बाद वो क्या नए ड्रामे करता है, कैसे रजत और Savi को फिर से परेशान करता है, ये देखना होगा दिलचस्प।